नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Taiyarigk पर। फ्रेंड्स, आज मैं pH मान के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूं जो एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, pH स्केल का पता किसने लगाया? सही आंसर है ऑप्शन बी सरेंसन। जो सरेंसन थे इन्होंने ही pH स्केल का पता लगाया। Next question, question number two, मानव रक्त का pH मान कितना होता है? सही आंसर है ऑप्शन बी 7.4, जो कि मानव रक्त का pH मान होता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, नींबू का pH मान कितना होता है? सही आंसर है ऑप्शन डी 2.4, जो कि नींबू का pH मान होता है। इसको कैसे याद रखेंगे? तो जब हम जाते हैं मार्केट सब्जी लेने तो नींबू कितने के मिलता है? दो रुपये या चार रुपये, दो या चार। तो ऐसे करके आप याद रख सकते हैं। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, सिरके का pH मान कितना होता है? सही आंसर है ऑप्शन सी थ्री, सिरके का pH मान थ्री होता है। Next question, question number five, मानव मूत्र का pH मान कितना होता है? सही आंसर है ऑप्शन सी 4.8 से लेके 8.4 तक। इसको कैसे याद रखेंगे? तो जो इसका दिया है 4.8, तो इसको उल्टा कर देंगे 8.4, उल्टा करके लिख देंगे, ऐसे करके याद रखना है। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, शराब का pH मान कितना होता है? सही आंसर है ऑप्शन बी 2.8, जो शराब का pH मान है वो 2.8 होता है। तो इसको कैसे याद रखेंगे आप? तो जैसे कोई आदमी है जो बहुत ज़्यादा शराब पी लिया है, तो उसको क्या होगा? उसको उल्टा दिखेगा सब कुछ। तो दो का आठ, उसको दो का आठ उल्टा दिखेगा। ओके, तो ऐसे करके आप याद रख सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर सेवन, समुद्री जल का pH मान कितना होता है? सही आंसर है ऑप्शन सी 8.5। अब इसको कैसे याद रखेंगे? तो मान लीजिए कि समुद्र हमसे बहुत दूर है, कितना दूर है? तो पचासी किलोमीटर दूर है। समुद्र हमसे पचासी किलोमीटर दूर है। तो ऐसे करके आप याद रख सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, मानव लार का pH मान कितना होता है? सही आंसर है ऑप्शन डी 6.5 से लेके 7.5 तक। अब इसको कैसे याद रखेंगे? तो मान लीजिए जैसे पैंसठ से पचहत्तर तक के, पैंसठ से पचहत्तर एज के जो बूढ़े लोग होते हैं तो उसकी लार जो है कि बहुत ज़्यादा निकलती है। तो ऐसे करके आप याद रख सकते हैं कि जो पैंसठ से पचहत्तर के बीच के जो बूढ़े लोग होते हैं तो उनकी बहुत ज़्यादा लार निकलती है। ऐसे करके आप याद रख सकते हैं। आप अपना भी ट्रिक लगा सकते हैं जो आपको अच्छा लगे। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, किसी घोल का pH मान सात से अधिक हो तो क्या होता है? सही आंसर है ऑप्शन ए क्षारी। pH मान अगर सात से अधिक हो तो क्षारी होता है, अगर सात से कम हो तो अम्लीय होता है। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, किसी घोल का pH मान सात से कम हो तो क्या होता है? हमने पहले ही बताया आपको कि सात से कम हो तो अम्लीय और सात से अधिक हो तो क्षारी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए अम्लीय। सही आंसर अम्लीय होगा। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन, किसी व्यक्ति के रक्त के pH मान में कितना परिवर्तन होने पर उसकी मृत्यु हो जाती है? सही आंसर है ऑप्शन बी 0.2, यानी 0.2 परिवर्तन होने पर व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ये क्वेश्चन Railway में पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो इसे आप अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Question number twelve, milk of magnesium का एक उदाहरण है। सही आंसर है ऑप्शन ए क्षार।
Next question, question number thirteen, जलीय जानवरों और पौधों के अस्तित्व के लिए कितने pH मान की आवश्यकता होती है? सही आंसर है option D 4.8। Next question, question number 14, भोजन से पहले लार का pH मान 6.5 से लेके 6.9 है, तो भोजन के बाद लार का pH मान क्या होता है? सही आंसर है ऑप्शन बी 6 से कम। ये भी क्वेश्चन Railway में पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो इसे आप अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। ओके गाइज, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 15, मानव रक्त का प्रकृति क्या है? सही आंसर है ऑप्शन बी क्षारी। जो मानव रक्त का प्रकृति है वो क्षारी है। Next question, question number 16, soda का pH मान कितना होता है? सही आंसर है option C 3। Next question, question number 17, अचार का pH मान कितना होता है? सही आंसर है ऑप्शन डी 3.5 से लेके 3.9 तक। आप ऐसे याद रख सकते हैं, जैसे यहाँ आया है वर्ड अचार, तो यानी 4, तो जो यह दिया है 3.5 से लेके 3.9 तक, तो ये 4 के आसपास है। तो ऐसे करके आप याद रख सकते हैं। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 18, सेब का pH मान कितना होता है? सही आंसर है ऑप्शन ए 3। तो इसको आप कैसे याद रखेंगे? तो जो यहाँ सेब दिया है, तो सेब कितने रुपए किलो मिलते हैं? 100 रुपये। 100 से सेब और यहाँ 100, ठीक है। तो 100 रुपये किलो सेब मिलते हैं, एक किलो में कितने मिलते हैं? 3 सेब मिलते हैं। तो ऐसे करके आप याद रख सकते हैं। Okay, next question, question number 19, shampoo का pH मान कितना होता है? सही आंसर है ऑप्शन डी 7 से लेके 10 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, अम्लीय वर्षा का pH मान कितना होता है? सही आंसर है ऑप्शन ए फाइव। फ्रेंड्स, अगर मेरा पढ़ाया हुआ अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर करिए। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, चाय का pH मान कितना होता है? सही आंसर है ऑप्शन ए फाइव पॉइंट फाइव। इसको कैसे याद रखेंगे? तो मान लीजिए कि दो दोस्त लोग हैं, जाते हैं चाय पीने, तो चाय कितने की मिलती है? पाँच की, यानी पाँच पाँच की चाय दो लोग पियेंगे। ओके, तो ऐसे करके आप याद रख सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, बियर का pH मान कितना होता है? सही आंसर है ऑप्शन सी फोर पॉइंट फाइव। जो बियर का pH मान होता है four point five. Next question, question number twenty three, अंडा का pH मान कितना होता है? सही आंसर है ऑप्शन सी सेवन पॉइंट एट, जो कि अंडा का pH मान है। Okay, next question, question number twenty four, toothpaste का pH मान कितना होता है? सही आंसर है ऑप्शन बी एट। इसको कैसे याद रखेंगे? तो जो हमारे दांत होते हैं चार प्रकार के होते हैं, नीचे चार और ऊपर चार, तो दोनों मिलाकर कितने हुए? आठ। ऐसे करके आप याद रख सकते हैं। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Question number twenty five, pH का फुल फॉर्म क्या होगा? सही आंसर है ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों, पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन और पावर ऑफ हाइड्रोजन। और ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर करिए। Thank you.